साथ्यों करोना से नौर्थ इस्ट में आप सभी किस प्रकार से कुछ इनोवेटिव आइडियाज के साथ इससे निपटने के लिए जो मेहनत कर रहे हैं आपने जो योजनाये बनाई हैं जो साकार किया है उसका विस्तार से आपने वर्णन किया आप लोग अरिक प्रजार से पूरा देश और विशेश करके हमारे हिल्थ वर्कर्स हर ने हर किसे ने अपनी अपनी जिम्मेवाई निभाने के लिए गत डेड़ साल से लगातार परिश्रम किया है नौर्थ इसकी भाउगली चुनावतियों के बावजूद टेस्टिंग और ट्रिट्मेंट से लेकर वैक्सिनेशन का इंफास्तिक्र तयार किया रहा है और विशेश रुप से आज मैंने देखा है कि आपने इस प्रकार से कि ठीक है चार राज्यों को भी इंप्रूब करना भागी है लिकिन बाकियों ने बड़ी सेंसिटिविटी के साथ वेस्टेज को बहुत बड़ी मात्रा में रोका इतना ही नहीं आपने हर वाइवल में से मैक्सिमम यूटिलिटी का भी काम किया और एक प्रकार दे आपने प्लस प्रयास किया तो मैं आपके इस प्रयास को और खास करूँए हमें और सतर्क रहने की ज़रूत है और लोगों को भी लगातार सतर्क करते रहना पड़ेगा संक्रमन को फैलने से रोकने के लिए हमें माइक्रो लेवल पर और सक्त कदाम उठाने होंगे कि हमने की तur है वrint के बता रहे ते कि उन्होंने लॉक्ट म कर सान्व का रास्ता चना चना छेह जार अधिक उन्म ए सकती है उस माइक्रो कंटेंबड हार पर नहीं हर केसे अच्छा हुआ इसलिए जितना जोड्र माइक्रो कंटेंब्मेंट जोन पर हम लगाएंगे हम इस परितिती से जल्दी बहार आएंगे और बीते डेड़ साल में जो अनुभव हमें मिले हैं जो बेस प्रक्टिस हमने देखी है हमें उसका भी पूरा इस्तमाल करना होगा देश के अलग-अलग राज्यों आपके राज्य में भी कुछ जिले होंगे कुछ गाउं होंगे कुछ अफसर होंगे जिन्होंने बड़े इनुवेटिव तरीके से इन चीजों को हैंडल किया होगा यह बेस प्रक्टिस को अइडेंटिफाइक करके उसको जितना ज्यादा हम प्रचारित करेंगे हमें होगी क्योंकि यह बिल्कुल बहुरूपिया है कि बार बार अपने रंग रूप बदल देता है और उसके कारण हमारे लिए भी चुनोतिया खड़ी करता है और इसलिए हमें हर बेरियेंट पर बहुत बारी किसे नज़ी रखनी पड़ी हैं मुटेशन के बाद यह कितना पर हर बड़लाव पर नजर कर रही है ऐसे में प्रिवेंशन और ट्रीट्मेंट यह बहुत जरूरी है इन दोनों से जुड़े उपायों पर ही हमें हमारी पूरी सक्ति लगानी है पूरा फोकस इनी चीजों पर करना है वाइरस का प्रहाद वो दोगज की दुरी मास्क और वैक्सिनेशन के कवज के सामने कमजोर पड़ जाएगा और यह हम पिछले डेड़ साल के अनुभव से देखा है वहीं टेस्टिंग ट्रैकिंग और ट्रिट्मेंट इसकी जो हमारी रणडिती है जो हमारा इंफा सक्तर है वो अगर बहतर होगा तो जादा से जादा जीवन बचाने में हम सफल रहेंगे यह पूरी दुनिया के अनुभवों से प्रमानित हो चुका है और इसलिए हमें हर नागरिक को कोरोना बचाव के लिए बने नियमों का पालन करने के लिए निरंतर प्रोच्षाइद करते रहना होगा समाज के भी सिविल सुसाइटी के लोग हो दार्विक समाज के जीवन के आगे मुख्या लोग हो इन सबसे बार बार यह बाते आती रहें इसके लिए प्रयास करना पड़ेगा सात्यों यह सही है कि कोरोना की वज़े से टूरिजम व्यापार कारोबार यह बहुत प्रभावित हुआ है लेकिन आज मैं बहुत जोर देकर कहूंगा कि हिल स्टेशन में मार्केट्स में बीना वास्क पहने बीना प्रोटोकल का अमल किये बिना भारी बीड का उमड़ा मैं समझता हूं यह चिंता का विशाय ठीक नहीं है कई बार हम यह तर्क सुनते हैं और कुछ लोग तो बड़ा सीना तान करके बोलते हैं अरे भैट तीसरी लहर आने से पहले हम एंज्जोय करना चाहते हैं यह बात लोगों को समझाना जरूरी है कि तीसरी लहर अपने आप नहीं आएगी कभी कभी लोग सवाल कुछ तेक तीसरी लहर के क्या तैयरी की है तीसरी लहर के लिए आप क्या करेंगे आज सवाल यह होना चाहिए हमारे मन में कि तीसरी लहर को आने से कैसे रोखना है हमारे प्रोटोकॉल को चुस्ति से कैसे अमल करना है अगर और यह कोरोना ऐसी चीज है वो अपने आप नहीं आती है कोई जाकर के ले आएं तो आती है और इसलिए हम अगर इन चीजों को बर आप बर सावधानी करेंगे तो हम तीसरी लहर को ही रोख पाएंगे आने के बाद क्या करें को एक विशह है लेकिन आते हुए रोकना यह प्रमुख विशह है और इसके लिए हमारे नागरिकों में सजप्ता सतर्प्ता प्रोटोकॉल का पालन इस पर हमने थोड़ा सा भी करना है और एक्सपर्ट भी बार बार यह चेतामनी दे रहे हैं कि असावधानी लापरवाई भीड़भाड ऐसे कारणों से कोरोना संक्रमन में भारी उचाला सकता है और इसलिए यह जरूरी है कि हर स्तर पर हर कदम गंबिरता के साथ उठाए जाए अधिक भीड़ वाले जो आयोजन रूख सकते हैं उनको हमें रोकने का प्रयास करना चाहिए सात्यों केंदर सरकार द्वारा चलाए जा रहे सबको वैक्सिन मुप्त वैक्सिन अभ्यान की नौर्टिस्ट में भी उतनी ही एहमियत है तीसरी लहर से मुकाबले के लिए हमें वैक्सिनेशन की प्रकरिया तेशत करते रहना है हमें वैक्सिनेशन से जुड़े भ्रहम को दूर करने के लिए सामाजिक सांस्कृति धार्मी सैक्षणिक जितने भी लोग हैं जितने भी सेलिब्रिटीज हैं सब को हमने जोड़ना है हरे के मुझ से इस बात को नीचे प्रतारित करना है और लोगों को मुबिलाइज भी करना है अभी नौर्थ इसके कुछ राज्यों में टीकाकरों को लेकर सरानिय काम हुआ है मैंने प्रारण में भी कहा जहां कोरोना का संक्रमन फैलने का खत्रा ज्यादा है वहां वैक्सिनेशन पर और भी बल दिया जाए साथियों हमें टेस्टिंग और ट्रिक्मेंट से जुड़े इंफासेक्टर में सुधार करते हुए आगे चलना है इसके लिए हाली में केबिनेट ने 23,000 करोड रुपिये भारत सरकार ने 23,000 करोड रुपिये का एक नया पैकेज भी स्विकृत किया है नौर्थ इसके हर राज को इस पैकेज से अपने हेल्थ इंफासेक्टर को बजबूत करने में बहुत मदद मिलेगी इस पैकेज से नौर्थ इसक में टेस्टिंग डायनिस्टिक जीनॉम सिक्वेंसिंग इसको बहुत बढ़ावा मिलेगा जहां केज बढ़ रहे हैं वहां तुरंत आईस्यू बेड केपरिसेटी बढ़ाने भी इससे मदद मिलेगी विशेश रुप से हमें ऑक्सिजन पर पीडियाट्रिक कैर से जुड़े इंफासेक्टर के निर्मार के लिए तेजी से काम करना होगा पीएम कैस के मार्द्यम से देश भर में सैक्ड़ो नए ऑक्सिजन प्लांट्स लगाए जा रहे हैं और मुझे खुशी हुई आप सभी मुख्यमंत्रियों ने इस काम में जो तेजी से प्रगत्य हो रही है इसके लिए बहुत संतोष व्यक्त किया नौर्थ इसके लिए करीब डेड़ सो प्लांट्स विक्रूत हुए हैं मेरा आप सभी से आग रहे हैं कि जल्द से जल्द पूरे हो कहीं कोई बाधा ना आये इस पर भी एक द्रश्टी रखें और इसके लिए आवसे क्यों मेंट पावर है स्कील मेंट पावर है उसको भी तुरंट साथ साथ तैयार कर लीजिए ताकि बात में जाकर के वह दिक्कर ना है नौर्थ इसकी भावगलिक स्थिति को देखते हुए अस्थाई अस्पताल बनाना भी बहुत जरूरी है एक और अहम विशह है जो से मैंने प्रारम में कहा औ जो नई मशीने ब्लॉक स्थर के अस्पतालों तक पहुचाई जा रही हैं उनको सुचार रूप से चलाने के लिए ट्रेन मेंट पावर भी आवशक है इससे जुड़ी जो भी मदद आपको चाहिए केंद्र सरकार वो उपलब तक कराएगी साथियों आज हम पूरे देश मे 20 लाग से अधिक टेस्ट प्रति दिन करने की क्षंता तक पहुच चुके हैं नौर्थ इसके हर जीले में विशेश रुप से अधिक प्रभावी जीलों में टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्र को प्राट्विक्ता के आधार पर बढ़ाना होगा यही नहीं रेंडम टेस्टिंग के साथ साथ हम क्लस्टर वाले ब्लॉक में एग्रेसिव टेस्टिंग करें इसको लेकर भी हमें जरुरी कदम उठाने चाहिए मुझे पुरा विश्वास है कि हम सब के सामुहिक प्रयासों से देश की जनता के सहयोग से हम कोरोना संक्रमन को सीमित रखने में जरूर सफल होंगे मैं फिर एक बार आज विस्तार से नौर्थ इसकी चर्टा करके बहुत स्पेसिफिक विश्व पर हम चर्टा कर पाएं मुझे विश्वास है कि इन चीजों से आने वाले दिनों में नौर्थ इसमें जो थोड़ी बडोतरी दिख रही है उसको तुरंत रोकने में हमारी पूरी टीम काम करेगी और सफलता मिलेगी एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद और मेरी आपको बहुत सुपकामना है जल्दी से मेरे नौर्थ इसके भाई बैन करोना से मुक्ति का आनंद आ यहां पर मिटिंग समाफ्त करते हैं अमय पर प्रथान मंत्री नरेंद्र मुदी मुख्यमंत्रीयों संग मन्थन कर रहे थे और मन्थन के बाद संबोधित करते हुए जितने भी पूरवत्तर राज्यों के मुख्यवंतरी हैं ये कहते हुए कि लापरवाही असाथधानी भीड़भार से उच्छाल आ सकता है अभी हमारी जिन्दगी से कुरूना नहीं गया है ये हमें समझने की जरूरत है और थोर्ड वेव कैसे रुकेगी इस पर सोचना जरूरी है कुरूना से निपटने के लिए 23 हजार करोड का पैकेज